नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं रौनक रणतंत्र में वेलकम. और वीडियो के शुरू में ही आपसे मैं एक सवाल पूछ रहा हूं, सही सही जवाब देना कमेंट बॉक्स में। क्या ऐसा सच है कि लखनऊ और पंजाब जैसी टीमों के मैच में एक्साइटमेंट कम रहता है? क्या इनको देखने में वो मजा नहीं आती जो चेन्नई, बेंगलुरु, मुंबई या कोलकाता जैसी टीमों को देखने में आती है? क्या ये इस वजह से है क्योंकि इन टीमों के पास कोई स्टार प्लेयर नहीं है, या फिर ये सवाल इनवैलिड है क्योंकि आप ये मैच भी उतनी ही शिद्दत से देखते हो जितनी शिद्दत से आप मुंबई वर्सेस चेन्नई या फिर कोलकाता वर्सेस बेंगलुरु देखते हो? ये सवाल कल सोशल मीडिया पर बोला जा रहा था क्योंकि लखनऊ में होने वाले इस मैच के लिए बहुत ज्यादा व्यूअरशिप नहीं थी, साथ ही स्टेडियम भी खाली थे। ऐसे में लखनऊ और पंजाब के फैंस बड़ी बड़ी टीमों के फैंस से भिड़ गए। पंजाब वालों ने कहा कि अगर किसी टीम का मैच सबसे ज्यादा बार आखिरी ओवर में फिनिश हुआ है तो शायद हमारे ही हुआ होगा, जबकि लखनऊ वालों का कहना है कि चेन्नई जैसे ग्राउंड छोटे हैं जहां पर अड़तीस हजार में स्टेडियम फुल हो जाता है, हमारा पचास हजार का स्टेडियम है, अगर चालीस हजार लोग भी आए तो स्टेडियम कहीं कहीं तो खाली लगेगा ही। मैच से पहले यही लड़ाई चलती रही और मैच खत्म होने पर सबने ये डिसाइड किया कि आरसीबी को पेल देते, क्योंकि अपने घर में हुआ मैच लखनऊ भी जीत गई। यानी आरसीबी इस टूर्नामेंट की अकेली ऐसी फ्रेंचाइजी है जो घर में मैच हारी है अभी तक। लेकिन हार के साथ हम जीत की भी बात कर लेते हैं। आपको बता देते हैं कि कैसे आप My11Circle ऐप पर फर्स्ट प्राइज मिनिमम एक करोड़ रुपए जीत सकते हो। वीडियो में आगे बताऊंगा क्या करना है, ठीक है। फिलहाल मैच के बारे में बात करते हैं। लखनऊ के लिए टॉस करने आए पूरन, क्योंकि kl rahul को कुछ इंजरी हो गई थी, इसलिए उनको लखनऊ इंपैक्ट प्लेयर की तरह इस्तेमाल कर रही थी। पूरन ने टॉस जीता, पहले बैटिंग ली और उसके बाद रेगुलर ओपनर राहुल और क्विंटन डिकॉक खेलने आए। राहुल भाई ने एक दो शॉट बढ़िया लगाए, लेकिन उनकी इंजरी समझ में आ रही थी, इस वजह से वो जल्दी आउट हो गए। राजस्थान से देवदत्त पडिक्कल को उठाना भी लखनऊ के लिए अभी तक कोई फायदेमंद नहीं हुआ। टॉप ऑर्डर में खाली एक क्विंटन डिकॉक थे जो मोर्चा संभाले हुए थे और उन्होंने हाफ सेंचुरी लगा दी। मेकशिफ्ट कैप्टन निकोलस पूरन ने भी 200 की स्ट्राइक रेट से बयालीस रन बनाए। लखनऊ और वेस्ट इंडीज क्रिकेट फैंस को चौड़े होने का उन्होंने मौका दे दिया और बड़े भाई कृणाल ने छोटे भाई पंड्या पर से थोड़ा सा फोकस हटाकर अपने ऊपर किया और बाईस गेंदों में तिरालीस नॉट आउट बनाए। पंजाब वालों को दो सौ का मुश्किल टारगेट दे दिया। अब मुश्किल के पार ही तो मजा है ना बाबा। कई लोग My11Circle ऐप पर मेगा कॉन्टेस्ट खेलते हैं, यहां पर टॉप कर जाना मुश्किल तो है, लेकिन अगर आपकी क्रिकेट की स्किल है जबरदस्त और नॉलेज है शानदार, तो अभी के अभी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर क्लिक करके My11Circle ऐप को डाउनलोड करो। आज है गुजरात वर्सेस हैदराबाद और दिल्ली वर्सेस चेन्नई, टीम बनाएंगे मिलकर और मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करेंगे। फर्स्ट प्राइज मिनिमम एक करोड़ रुपए है यहां पर, यानी एक करोड़ तो शुरुआत है, सोचिए कितनी बड़ी बात है। इसके अलावा भी कई तरीके के कॉन्टेस्ट हैं, जिसकी जैसी श्रद्धा है वो खेल ले। बल्कि मैं तो कहता हूं कि अगर आपको प्रैक्टिस करनी है तो प्रैक्टिस कॉन्टेस्ट जिसकी कोई एंट्री फीस नहीं है वो भी है। इसलिए जल्दी से My11Circle ऐप डाउनलोड करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, पंद्रह सौ का ज्वाइनिंग बोनस है और मेरा कूपन कोड लगाओगे तो आपको एक्स्ट्रा कैशबैक भी मिलेगा, समझे। और आज के दिल्ली वर्सेस चेन्नई मैच की टीम बनाकर मैं आपको हेल्प भी कर दूंगा वीडियो के एंड में। आगे बढ़ते हैं, दो सौ का टारगेट, जी हाँ कल के मैच पे आते हैं लखनऊ और पंजाब के। दो सौ का टारगेट मुश्किल जरूर था, लेकिन धवन और जॉनी बेयरस्टो ने शानदार शुरुआत करी। खासकर धवन क्या रंग में नजर आ रहे थे और जॉनी भाई भी महीनों बाद फॉर्म में दिखाई दिए। दोनों ने पहले विकेट के लिए मिलकर एक सौ दो की ओपनिंग साझेदारी कर दी, यानी आधा टारगेट तो इन दोनों ने निपटा दिया था और पूरी टीम अभी आनी बाकी थी। किसी ने उस वक्त अगर टीवी बंद किया होगा तो लगा होगा कि अब तो इस मैच में पंजाब जीत गई और खोला होगा टीवी तो भैया उनका अंदाजा गलत साबित हुआ होगा। लेकिन ये हुआ कैसे, मैं बताता हूं। एक नाम बता रहा हूं, नोट कर लो, mayank yadav. 21 साल उम्र है, लेकिन गेंदबाजी ऐसी कि बड़े बड़ों के छक्के छुड़ा दे। इस 21 साल के लड़के ने आईपीएल 2024 की सबसे तेज गेंद फेंकी, 155.8 किलोमीटर प्रति घंटा। जी हां, सही सुना आपने, 155 किलोमीटर से भी तेज गेंद। बल्कि उनकी स्लो गेंद भी 140 के नीचे नहीं जा रही थी। 24 गेंद फेंकने तक ये लड़का दुनिया भर में फेमस हो चुका था। वसीम जाफर से लेकर ब्रेटली, टॉम मूडी से लेकर जस्टिन लैंगर, सभी इस गेंदबाज के दीवाने हो गए। यहां तक कि हारने वाले कप्तान शिखर धवन ने भी पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन में बताया कि उनको उम्मीद नहीं थी कि कोई इतनी तेज गेंद फेंकेगा। और सिर्फ तेज गेंद नहीं फेंकी, 3 विकेट भी लिए, जिससे पंजाब की गाड़ी पटरी से उतर गई और धवन के आउट होने के बाद मैच से पूरी तरह पंजाब बाहर हो गई। 21 रन से लखनऊ ने अपने घर पर यह मैच जीता और 21 साल के mayank yadav player of the match बने। अब आज है दो कड़क मुकाबले। 277 बनाने वाली हैदराबाद लौट रही है गुजरात के खिलाफ, जबकि धोनी को बल्लेबाजी करते देखने के लिए तरस रहे हैं चेन्नई के फैंस। आज है मौका विशाखापट्टनम में थला के दर्शन करने का दिल्ली के खिलाफ। इस वाले मैच के लिए, यानी दूसरा मैच डीसी वर्सेस सीएसके, ये रही मेरी My11Circle App वाली टीम। विकेट कीपर है होप और ऋषभ पंत, बल्लेबाजी करेंगे शिवम दुबे, डेरिल मिशेल और ऋतुराज गायकवाड़। ऑलराउंडर होंगे अक्षर पटेल, रचिन रविंद्र, मिशेल मार्श और रविंद्र जडेजा, जबकि गेंदबाजी करेंगे कुलदीप यादव और तुषार देशपांडे। कप्तान बनाऊंगा मिशेल मार्श को, जबकि उप कप्तान है रचिन रविंद्र। मैं तो अपनी टीम बना चुका हूं, आप भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर क्लिक करके My11Circle App को डाउनलोड करो। 1500 का ज्वाइनिंग बोनस और बहुत सारे प्राइजेस जीतने का आपके पास मौका है इस पूरे टी ट्वेंटी लीग के सीजन में। पर याद रखना, this game involves an element of financial risk and may be addictive. Please play responsibly and at your own risk. बाकी जाने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। हम आपसे मिलेंगे हैदराबाद और गुजरात का मैच खत्म होने के बाद, उस मैच पर एक कड़क वीडियो लेकर यही मिलते हैं, ठीक है। Facebook पे देख रहे हो तो पेज को जरूर लाइक करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग। शाम को मिलते हैं। जय हिंद।